देखिए, एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि as state police chief, as DGP, मेरा बहुत लंबा कार्यकाल रहा yogi adityanath जी के साथ, और जो मैंने उनको देखा, और एक अंग्रेजी में कहावत है मॉर्निंग शोज द डे, यानी सुबह से ही पता चलता है कि दिन का क्या रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
yogi adityanath जी ने 2017 से ही इस बात को बहुत खूबी से जाना कि गुड गवर्नेंस में law and order का क्या इंपॉर्टेंस है और law and order से हम कैसे मैक्रो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं। आपको याद होगा कि 2018 में, 2017 में ही वो सत्ता में आए और 2018 के फरवरी में फर्स्ट ग्लोबल इन्वेस्टर समिट हुआ, 2018 के फरवरी में हुआ, और उसमें पहली बार हम लोगों ने रियलाइज किया कि law and order का क्या वाइटल कंपोनेंट है जो कि इंडस्ट्रीज को, पब्लिक इंडस्ट्री इंटरफेस को कर सकता है।
हम्म।
और उसके बाद कई ऐसे कदम लिए गए जो कि न केवल इंस्टीट्यूशनलाइज्ड बिल्डिंग है पुलिस डिपार्टमेंट के लिए, बल्कि पुलिस के माध्यम से हम गुड गवर्नेंस की कैसी परिकल्पना कर सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि यहां पे जब इन्वेस्टमेंट की बात होती थी तो सबसे पहला, जो सबसे पहला प्रश्न उठता था कि वहां तो किडनैपिंग फॉर रैंसम होता है, वहां तो मर्डर्स होते हैं, रेप होते हैं, women are insecure, law and order का सवाल होता था।
law and order का सवाल आता
Right from day one the government of the day thought कि नहीं, अगर हमें मैक्रो इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है तो हमें law and order को आगे बढ़ाना होगा। और यही कारण है कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की तर्ज पे यहां पे स्टेट इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स बनाया गया, जिसको अयोध्या और कई वाइटल इंस्टॉलेशंस और क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में लगाया गया। हम लोगों ने इमरजेंसी रिस्पॉन्स सिस्टम को इंटीग्रेट किया, जिससे कि लास्ट माइल कनेक्टिविटी जुड़ पाई। सबसे दूर बैठा हुआ आदमी भी अगर रेलवे पुलिस को फोन करता है या एम्बुलेंस को फोन करता है या फायर सर्विसेज को फोन करता है तो सिंगल विंडो सिस्टम से उसे ग्रीवांस रिड्रेसल का मौका मिलता है। यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, जिस तरह से हम लोगों ने टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाया और उस टेक्नोलॉजी के माध्यम से पुलिस की मोबिलिटी और विजिबिलिटी हमने बढ़ाया, हमने पुलिस कम्युनिकेशंस नेटवर्क को आगे किया, ये ऐसी चीजें हैं जो इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क में बहुत आगे निकल गई और उसका व्यापक असर पड़ा हमारे इकोसिस्टम पे। आज जो है, आज आप किसी एक पर्टिकुलर स्टेक होल्डर को नहीं ले सकते हैं। इंडस्ट्रीज को थ्राइव करने के लिए इंडस्ट्रीज में परस्पर जो कॉम्पिटिटिवनेस और इंफ्रास्ट्रक्चर का जो निर्माण हो रहा है, उसका सबसे बड़ा योगदान yogi adityanath के निर्देशन का है कि law and order को उन्होंने मैक्रो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरह समझा। यही कारण है कि 2019 में ईज ऑफ डूइंग business में हम 11 से 2 पे आ गए। आज हम जीडीपी ग्रोथ की बात कर रहे हैं, उसमें हम सेकंड हैं, महाराष्ट्र के बाद हैं। आज हम 1 ट्रिलियन इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, ease of being doing business की बात कर रहे हैं। ये सब का प्रतिफल है कि yogi adityanath जी ने सभी चीजों को, सभी को एक सर्वांगीण विकास, जो मैंने पहले कहा कि 360 डिग्री का जो डेवलपमेंट होता है, 360 डिग्री, डिग्री के डेवलपमेंट में आप किसी एक अंग को केवल इंपॉर्टेंट नहीं दे सकते हैं। आप law and order भी है, डेवलपमेंट भी है, रेवेन्यू भी है, विमेन सिक्योरिटी भी है, Everything is connected with that. तो मैं समझता हूं कि ये हमारा सबसे बड़ा यूएसपी है। uttar pradesh जो है वन ट्रिलियन इकोनॉमी की तरह इसलिए अग्रसित हो रहा है कि हमारे जो ट्रेंड्स जो दिखलाई दे रहे हैं, हमारे जो शाइनिंग चीजें जो दिखाई दे रही है वो इस बात को इंगित कर रही हैं कि हमारा प्रोग्रेशन जो है एक्सपोनेंशियल हो रहा है और उसमें uttar pradesh का law & order जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है।
हम्म।
और मैं ये जरूर कहूंगा कि इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग जिस तरह से हुआ है और उसका सबसे बड़ा श्रेय जो है yogi adityanath को जाता है।
तो सर यहाँ पे फिर एक सवाल ये भी बनता है कि जिस पुलिस रिफॉर्म की हम बात करते हैं उसकी जरूरत महसूस होती है, क्योंकि बहुत सारे, आ, बहुत सारे और भी सवाल आते हैं जब हम law & order की बात करते हैं।
मुझे याद है 2019 में साढ़े छह हजार करोड़ रुपए का,
दावे इधर हैं एक तरफ, आंकड़े एक तरफ हैं, और कुछ ऐसी घटनाएं भी हैं जो कहीं ना कहीं किरकिरी का सबब भी बनी। मैं हाथरस की बात करूं, मैं लखीमपुर खीरी की बात करूं, तो ऐसे में जिस पुलिस रिफॉर्म की बार-बार बात होती है कि पुलिस को और फ्रेंडली होना होगा, ये रिक्वायर्ड है, इसकी जरूरत अभी है, महसूस होती है।
गरिमा जी बिल्कुल सही कहा आपने, कुछ कुछ स्पॉन्टेनियसली कोई घटनाएं हो जाती हैं, वो पूरे, पूरे वर्ग विशेष को नहीं वो करती हैं।
हम्म।
मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि पुलिस विभाग में रिफॉर्म्स की आवश्यकता है, लेकिन उस रिफॉर्म का पहला कदम yogi adityanath जी ने रखा।
हम्म।
पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम भी तो पुलिस रिफॉर्म का एक अंग है जो उन्होंने 2020 के जनवरी में किया।
अच्छा, हाँ,
सबसे पहले लखनऊ और नोएडा में बना और उसके बाद सात अन्य जगहों पे किया गया। तो पुलिस रिफॉर्म जो है पीसमील फैशन में हो रहा है और बिहेवियरल ट्रेनिंग की बात हो, रिक्रूटमेंट की बात हो, बहुत सी चीजों को वो सारी
हो रहा है। तो पुलिस रिफॉर्म की भी जहां तक बात है उसको भी इनिशिएटिव, उसको भी इनिशिएट किया है बतौर, आ, बकौल आपके। असीम मेरे साथ है। अब असीम, असीम मैं क्योंकि ऐसी, ऐसे समय में आपसे मुखातिब हूं जब election are on the head, almost on the head, और यूपी की 80 सीटें जिसमें आपके पास law & order के तौर पर आप एज लेते हुए दिखते हैं, अलावा इसके इन्वेस्टमेंट के तौर पर भी, इकोनॉमी के तौर पर भी बहुत सारे आपके पास दावे हैं, आंकड़े हैं बताने के लिए जब आप अभी पब्लिक मीटिंग में जाएंगे, लोगों से मिलने जाएंगे।
बिल्कुल किया है, बिल्कुल किया है योगी आदित्यनाथ जी।
लेकिन पिछली दफा 2019 में सूबे में yogi adityanath ही थे और सीटें बढ़ने के बजाय और घट गई। तो इस बार ऐसा क्या नया, इस बार ऐसी कौन सी परिस्थिति और तस्वीर बदली है कि 62 से उठकर 80 पर जनता आपको पहुंचाने वाली?